Noida के पार्कों में Namaz पढ़ने का मामला गर्माता जा रहा है। आज पुलिस ने एहतियात बरती और सख्ती भी दिखाई। हालांकि एक दूसरे पार्क में Namaz अदा की।
Noida के सेक्टर अट्ठावन के पार्क में पुलिस बल तैनात किया गया। Namaz पढ़ने की मनाही है। पार्क में Namaz पढ़ने समेत किसी भी धार्मिक गतिविधि पर रोक लगा दी गई है। पच्चीस दिसंबर को Noida के डी एम ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और इस बात की जानकारी दी। पुलिस के फैसले को सही बताया। प्रशासन ने सुप्रीम कोर्ट के आदेश का हवाला दिया, कहा सभी लोग बराबर हैं। स्थानीय लोगों की शिकायत के बाद पुलिस ने Namaz पर रोक लगाई थी। सेक्टर अट्ठावन के पार्क में करीब चार सौ लोग Namaz पढ़ने लगे थे।
आज हम मौजूद हैं सेक्टर अट्ठावन थाना के इंडस्ट्रियल एरिया के उसी पार्क में, जहां पर एहतियातन तौर पर पी एस सी बल के साथ साथ पुलिस की अतिरिक्त फोर्स को भी लगाया गया है, क्योंकि किसी तरीके का कोई नियमों का उल्लंघन ना हो सके। और सबसे बड़ी बात है कि जो सुप्रीम कोर्ट की गाइडलाइंस है, सुप्रीम कोर्ट का जो आदेश है दो हज़ार नौ का कि खुले में या सार्वजनिक जगह पर कोई भी धार्मिक कार्यक्रम का आयोजन नहीं होना चाहिए, और अगर आपको धार्मिक कार्यक्रम का आयोजन करना है तो उसके लिए पूरी तरीके से अनुमति लेनी पड़ेगी।
Noida के इस पार्क में Namaz समेत किसी भी तरह की धार्मिक गतिविधि पर रोक है। पुलिस ने इसके लिए आसपास की कंपनियों को नोटिस जारी किया था। पुलिस ने कंपनियों से कहा था कि वो अपने कर्मचारियों को पार्क में Namaz पढ़ने से रोके। अगर नोटिस के बाद भी कोई व्यक्ति Namaz पढ़ने के लिए पार्क में जाएगा तो कंपनी की जिम्मेदारी होगी।
जहाँ तक Namaz सार्वजनिक जगहों पर, तो ये कानून प्रावधान पुराना ही है कि धार्मिक क्रियाकलाप बिना स्थानीय प्रशासन के सर्वेक्षण पर्यवेक्षण और उसकी पूरी आकलन के अनुमति के नहीं होते हैं, चाहे वो Muslim करें या हिंदू करें। दुर्गा पूजा पंडाल के लिए भी अनुमति लेनी पड़ती है सार्वजनिक जगह पर, और Namaz के लिए भी।
क्योंकि कानून तो इस देश में एक बराबर होगा ना सबके लिए। आप Namaz पे, पूजा पे, इबादत पे रोक लगाने पे लग गए हो, जिस पे अभी तक कभी ऐसा विवाद नहीं होता था। कोई भी कहीं Namaz पढ़ सकता है, कोई भी कहीं पूजा कर सकता है, वो कोई हिंसक एक्टिविटी तो है नहीं, कोई हिंसक वारदात करने तो जा नहीं रहा है जो आप उसको रोक रहे हो। पूजा करना, इबादत करना, प्रभु को याद करना, ये कौन सी हिंसा है या कौन सा ऐसा गलत काम है जो आप उस पर रोक रहे हैं?
हम कहीं भी सफर करते हैं तो कोई रास्ते पे भी कहीं पे भी Namaz पढ़ सकते हैं, कहीं मैदान में भी। यहाँ पे थोड़ा सा खाली रहता है जगह तो Namaz पढ़ रहे हैं, क्या दिक्कत है? दस मिनट के लिए क्या जा रहा है, कंपनी में रहते हैं, मस्जिद जाने में हमें टाइम लग जाता है, हमारा टाइम वेस्ट हो जाएगा।
यहाँ पे तो यही है कि अगला सप्ताह भी हम लोग आए थे तो ऐसे ही पानी चल रहा था यहाँ पे, यहाँ पे भी Namaz नहीं हुई और अभी सप्ताह भी आए है तो वही हाल देख रहे हैं यहाँ पे, तो हम लोग की तो Namaz छूट रही है। अब यहाँ से मस्जिद जाने में दूर है, कंपनी वाला उतना टाइम देता नहीं है, तो दस मिनट की बात होती है, दस मिनट अपना Namaz अदा करके आदमी चला गया कंपनी काम करने के लिए।
Noida सेक्टर अट्ठावन में Namaz की इजाजत नहीं मिलने के बाद लोगों ने सेक्टर तिरसठ के पार्क में Namaz अदा की। इस पार्क में करीब तीन सौ लोग मौजूद थे।